हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। फ्रेंड्स, एक बार फिर रेलवे परीक्षाओं पर संकट। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो लाने के लिए मैं आज दोपहर में बोला था कि मैं कुछ देर में नेक्स्ट वीडियो लेकर के आऊँगा, जो आप लोगों के लिए एक बैड न्यूज़ साबित हो सकता है फिर से। और पिछले तीन साल से इन दोनों वैकेंसी पे आपको बैड न्यूज़ न्यूज़ के अलावा आज तक कोई गुड न्यूज़ नहीं मिला है, आप लगातार देखते आ रहे हैं। ठीक है, तीन साल से लगातार कुछ ना कुछ बैड होते ही जा रहा है। अगर कुछ गुड होने का प्रयास होता है तो फिर अचानक फिर बैड हो जाता है। तो मैं आपसे बोला था कि शाम को चार से पाँच बजे के बीच में वीडियो ला दूंगा, बट नहीं आ पाया वीडियो फ्रेंड्स। ठीक है, शाम को सात बजने वाले हैं, जब तक आपको वीडियो मिलेगा सात बज जाएगा मुझे लगता है। तो फ्रेंड्स, ये फिर से एक बैड न्यूज़ आ चुका है, मतलब एक बार फिर से आपकी परीक्षाओं पर संकट आने वाला है, जिसके बारे में आपको लगातार आगाह कर, लगातार अलर्ट कर रहा था। और मैं आपको बता ही रहा था कि जब इलेक्शन आता है तो सारे प्रॉब्लम्स गायब हो जाते हैं, और जब एग्ज़ाम की बारी आती है, इलेक्शन नहीं आता है, तो सारे प्रॉब्लम्स एक बार फिर से दिखने लगते हैं। ये हमेशा हो रहा है, जब से कोविड आया तब से ये तमाम बहाने देखने को मिल रहे हैं। इलेक्शन आता है तो कोविड पता नहीं चलता है, जब इलेक्शन जाता है तो कोविड फिर से बैक हो जाता है। अभी आप देखे थे एक दिन चीन का न्यूज़ आया था कि अचानक एक लाख केसेज आ गए। अब उसके बाद कहीं और का दिखाया जा रहा है, फिर बताया जा रहा है कि इंडिया में भी आने वाला है। मैं आपको बताया भी था कि इंडिया में लोग एक्सपेक्ट किए हैं बाईस जून से आ जाएगा केस और अगस्त में पीक पे जाएगा। अब आप सोचो ये लोग कितना एग्जैक्टली मतलब कि एक्सपेक्ट कर ले रहे हैं, अनुमान लगा ले रहे हैं। मतलब हर एक चीज़ का एक लिमिट होता है, जानबूझकर मतलब कि पूरे देश को गड्ढे में डालने का प्रयास किया जा रहा है। जब गवर्नमेंट को, जब नेताओं को ज़रूरत महसूस हो रहा है कि कोविड हटाना तो हटा दे रहे हैं, अपने अकॉर्डिंग बोल रहे हैं कोविड कम हो गया, इलेक्शन करा लो, ये करा लो, वो करा लो। और जब बेरोज़गारों के एग्ज़ाम की बारी आती है तो कोविड भी आता है और भी तमाम तरह के प्रॉब्लम्स आ जाते हैं। तो ये ऐसा कब तक चलता रहेगा मुझे नहीं समझ में आ रहा है। ठीक है, तो ऐसा ही कुछ न्यूज़ यहाँ पर आया है और मैं बता ही रहा था कि ये लोग डेट्स भी ऐसा ही देंगे NTPC Group D का कि बाद में फिर फंसे फिर कह दें कि हम कुछ नहीं करने वाले। मैं आपको लगातार बताया था कि आपका NTPC CBT 2 जो है जून में होगा और Group D एग्जाम जुलाई के पहले नहीं होगा। ये बात आपको मैं पिछले एक दो महीने से कह रहा था लगातार। ठीक, और ऑफिशियल नोटिस में भी यही चीज़ आया है, आपका NTPC CBT 2 maximum exams जून में ही है, केवल एक लेवल का एग्जाम आपका मई में होगा। ठीक है, और आपका Group D भी लिखा हुआ है जुलाई से ही हम पॉसिबल हो सकता है हमारे लिए कि हम एग्जाम कराएं, तो जुलाई के अगस्त भी हो सकता है, डिपेंड करता है NTPC CBT 2 कब तक चलता है। अगर NTPC CBT 2 अगस्त तक मतलब हाँ मतलब जुलाई में स्टार्ट हो, मतलब जुलाई में भी पहुंच जाता है, स्टार्टिंग जुलाई तक, दस जुलाई तक, पंद्रह जुलाई तक, तो फिर थोड़ा लेट हो सकता है Group D में भी। अब सबसे बड़ी बात Group D का प्रिपरेशन कितना हो पाता है कि Group D में वर्क बहुत ज़्यादा है, क्योंकि NSCIT नई एजेंसी है, अभी तक ये जो टेंडर था टीसीएस के पास था आप लोग को मालूम है, लेकिन जब एग्जाम कैंसिल हुआ, मतलब कि जब नहीं हुआ ट्वेंटी थर्ड फरवरी से, तो उसके बाद टीसीएस ने मना कर दिया कि अब हम एग्जाम नहीं कराने वाले हैं क्योंकि हमारे पास टाइम नहीं है। तो रेलवे क्या किया, जो सेकंड नंबर पे चल रहा था बिडिंग प्रोसेस में NSCIT, फिर उसको टेंडर दे दिया। ठीक है, वहाँ भी कंफर्म नहीं था, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, फिर लास्ट में कंफर्म कर दिया गया। क्यों? क्योंकि और कोई एजेंसी इनके नज़र में दिख नहीं रही है और बहुत से लोग इसके सपोर्ट में हैं। दो तीन ऐसे कारण इसकी वजह से NSCIT को कंफर्म कर दिया गया। ठीक, तो यहाँ पे अब फिर से कोरोना का मामला सामने आ गया है, और अगर ऐसा होता है तो फिर अब एग्ज़ाम कब होगा, क्या इस साल भी एग्ज़ाम नहीं होगा? आखिर ये चल क्या रहा है देख लेते हैं यहाँ पर।
ये देखिए, सांस संबंधी बीमारियों पर नज़र रखना करें शुरू, जांच बढ़ाएं। जब तक चुनाव था तब तक ये सब नहीं दिख रहा था, तब तक सांस संबंधी बीमारी आपको नहीं दिख रही थी, तब जांच बढ़ाने की ज़रूरत नहीं दिख रही थी। अब चुनाव खत्म हो गया, सरकार बन गई, अब ज़रूरत है नहीं, मतलब पब्लिक अब नहीं बाहर निकलेगी, पब्लिक अब घर में बैठे। अभी तक बाहर निकलना जरूरी था, वो इलेक्शन करना मतलब जरूरी था, वोट डालना जरूरी था, अब एग्जाम्स वगैरह जरूरी नहीं है। ठीक है, आप देख सकते हैं नई दिल्ली का न्यूज़ है। दक्षिण पूर्व एशिया और यूरोप के कुछ हिस्सों में कोरोना वायरस के फिर से सिर उठाने का हवाला देते हुए केंद्र सरकार ने राज्यों से सतर्क रहने को कहा है। केंद्र ने कहा है कि राज्य इन्फ्लुएंजा और सांस संबंधी बीमारियों पर नजर रखना शुरू कर दे ताकि किसी भी तरह के शुरुआती संकेत नज़रअंदाज नहीं हो सके और कोविड नियंत्रण में रहे। इसके लिए स्वास्थ्य विभाग ने सभी राज्यों को पत्र लिखा है। केंद्र के निर्देशों के अनुसार इन्फ्लुएंजा जैसी बीमारी, I L I और श्वसन संबंधी गंभीर संक्रमण एस ए आर आई से पीड़ित अस्पताल में भर्ती मरीजों की कोविड जांच कराई जाएगी। संक्रमित नमूनों को जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भेजा जाएगा। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने एक पत्र में सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से यह सुनिश्चित करने के लिए कहा है कि कोविड के स्वरूपों का समय पर पता लगाने के लिए पर्याप्त संख्या में नमूने इंसाकॉग नेटवर्क में जमा कराएं। उन्होंने प्रोटोकॉल के अनुसार जांच जारी रखने, सभी सावधानियों का पालन करने और आर्थिक और सामाजिक गतिविधियों को फिर से शुरू करते समय सतर्कता नहीं छोड़ने पर भी जोर दिया। तो फ्रेंड्स अब देख रहे हैं, अब यहाँ पे सब कुछ इनको दिखेगा, सब चीज़ की ज़रूरत महसूस होगी, क्योंकि अब क्या है, अब इलेक्शंस वगैरह ओवर हो चुके हैं। अब ये जानते हैं कि अब हमारे पास और कोई बहाना नहीं एग्ज़ाम टालने का, ठीक है। वैसे मैं बता दूं, अब रेलवे चाहता भी नहीं कि एग्ज़ाम टले, मैं बता भी चुका पहले भी, क्योंकि ऑलरेडी जो है एग्ज़ाम ये लोग तीन साल साढ़े तीन साल लेट कर चुके हैं और आगे मेन इलेक्शन है लोकसभा का। वैसे मैं वहाँ भी बता दूं, अगर ये वैकेंसी होती भी नहीं तो भी वो लोग जीत जाएंगे, कोई इशू नहीं है, क्योंकि उनका तो मुद्दा कुछ और होता है, आप जानते हैं, ठीक है। उन्हें रोज़गार से कोई मतलब नहीं है, बेरोज़गारी से कोई मतलब नहीं है, और हम ही आप वोट भी करते हैं। अभी आप यूपी के इलेक्शन देख चुके हैं, लोग राशन पर बिक गए हैं, तो ऐसे सेंट्रल इलेक्शन में भी कुछ होगा, कुछ ना कुछ पैसा बांट दिया जाएगा। और यूपी में पैसा बटा ही, हज़ार रुपये बटा था वो, और कोई जो कार्ड आया था, याद नहीं आ रहा अभी नाम, ठीक है, उस पर मतलब बिक बटा था। तो ऐसे मतलब पब्लिक बिक जाती है, वो भूल जाती है कि हमारा ज़िंदगी जो है फ्री के पैसे पे नहीं चलने वाला है, जबकि कोई ऐसा साधन होना चाहिए कि हम अपना ज़िंदगी खुद जी सके, हमारे पास कोई रोज़गार हो। तो पब्लिक ये नहीं सोच पाती, पब्लिक को लगता है तत्काल जो मिल रहा है वही हमारे लिए सब कुछ है, ठीक है। हाँ, वो ई श्रम कार्ड जो बन रहा था तो उस पर पैसा बांटा गया था एक हज़ार रुपये इलेक्शन से पहले, तो वहाँ पे चुनाव आयोग ने रोक लगा दिया था। तो यहाँ पे ये चीज़ चल रहा है फ्रेंड्स। तो ऐसे ही सेंट्रल इलेक्शन जब आएगा, लोकसभा इलेक्शन, तो वहाँ भी कुछ ऐसा किया जाएगा और फिर रोजगार वाली बातें सब पीछे चली जाएंगी, कोई नहीं जानेगा रोजगार का मतलब कुछ है भी इंडिया में। यहाँ पे देखिए दक्षिण कोरिया का दिया न्यूज़, अभी तक ये भी न्यूज़ नहीं आ रहा था कहीं भी। दक्षिण कोरिया में एक दिन में छः लाख संक्रमित। भारत में दैनिक संक्रमण के मामले तीन हज़ार से नीचे आ चुके हैं। हालांकि एशिया के कई देशों में एक बार फिर से कोरोना के बढ़ते मामलों पर विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भी चिंता जाहिर की है। दक्षिण कोरिया में कोरोना के रिकॉर्ड छः लाख से अधिक नए केस मिले। किसी भी देश में संक्रमण के एक दिन में अब तक इतने ज़्यादा मामले सामने नहीं आए थे। मतलब पहली बार जब से कोविड स्टार्ट हुआ है तब से पहली बार ऐसा हुआ किसी भी देश में कि एक दिन में छः लाख से ज़्यादा केस आए। किसी भी देश में इतने केसेस नहीं आए थे, दो लाख तीन लाख यही चल रहे थे, आपको मालूम होगा। तो पहली बार किसी देश में छः लाख से ज़्यादा केस आए हैं, यानी समझ रहे हैं, पहले से ही आपको डरा रहे हैं कि इंडिया में भी ऐसा कुछ होने वाला है।
और कब होने वाला डेट वगैरह आपको मालूम चल गया है, साइंटिस्ट वगैरह बोल चुके हैं बाईस जून को आएगा। एग्जैक्टली उनको मालूम है, कोरोना ने बता दिया कि हम बाईस जून को हम आएंगे और अगस्त में पीक पे जाएंगे। तो ये चल रहा है अपने देश में, बाकी कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है। अब समझिए अगर ये सब बातें सच निकल जाती हैं, अगर सच में कोरोना उसी टाइम आ जाता है तो फिर आपके एग्ज़ाम्स का क्या हो? हो सकता है आपका N T P C C B T two निकल जाए, क्योंकि N T P C B T two जो है आपका मई जून में है और कुछ हद तक जुलाई में जा सकता है, अभी कंफर्म नहीं है उसका शेड्यूल क्या है, ठीक है। तो हो सकता है N T P C C B T two आपका निकल जाए, लेकिन Group D एक बार फिर से आपका लटक जाएगा, क्योंकि Group D उसके बाद होना है, या तो जुलाई एंड में स्टार्ट हो या तो अगस्त फर्स्ट वीक सेकेंड वीक तक स्टार्ट हो, ठीक है। वो भी कोविड नहीं रहता और वही अगर बाई चांस से कोविड वाली बात सही निकल गई, कोविड उस टाइम आ गई, तो फिर Group D तो खत्म है कहानी। दो हज़ार उन्नीस में वैकेंसी आई, बाईस बीत जाएगा, तेईस तक पहुंच जाएगा, कोई एग्ज़ाम नहीं हो पाएगा। अब आप लोग कहेंगे मैं हमेशा निगेटिव न्यूज़ देता हूँ, तो भैया तीन साल से जो न्यूज़ मुझे मिल रहा है मैं वही न्यूज़ आप लोग को दूंगा। जब पॉजिटिव न्यूज़ कहीं से नहीं मिल रहा है तो मैं कहाँ से आप लोग को पॉजिटिव न्यूज़ दे दूँ? अपने पास से तो मैं पॉजिटिव न्यूज़ नहीं बना सकता हूँ, सिंपल सी बात यही है। अब बाकी यूट्यूबर्स की तरह मैं ये नहीं कह सकता हूँ कि जैसे अभी मैं मार्च में वीडियो बना रहा हूँ तो बोल दूँ अप्रैल में एग्ज़ाम हो जाएगा, जैसे लोग चिल्लाए रहे थे लगातार, तो ये मेरे से नहीं हो पाएगा। जो जेन्युइन रीज़न मिलेगा, जो जेन्युइन अपडेट मिलेगा, मैं वही आपको दूंगा। अपने पास से कोई भी गलत इन्फॉर्मेशन नहीं दूंगा, झूठा उम्मीद नहीं दिलाऊंगा कि हाँ इस महीने एग्ज़ाम हो ही जाएगा। जब ये दोनों डेट्स हैं तभी मैं बताया सब कुछ कोरोना पे डिपेंड करता है, और अभी मैं यही कह रहा हूँ सब कुछ कोरोना पे डिपेंड कर रहा है। अब गवर्नमेंट जानबूझकर लेट नहीं करेगी, यानी कि रेलवे जानबूझकर लेट नहीं करेगा, लेकिन सब कुछ डिपेंड करता है कोरोना का, कि अगर कोरोना सच में उस टाइम तक आ जाता है तो फिर Group D एग्जाम एक बार फिर से आपका टल सकता है। टल के अभी तो एग्जैक्ट डेट दिया ही नहीं कि उन्होंने, ठीक है, एग्जैक्ट शेड्यूल नहीं दिया है, बस बोला है कि हम जुलाई में प्रयास करेंगे, तो वही मतलब फिर से वो टलना ही कहलाएगा, बट पोस्टपोन वर्ड नहीं यूज़ कर सकते क्योंकि उन्होंने कोई नोटिस नहीं दिया डेट के साथ, ठीक। और जो N T P C B T two है शायद वो अपने टाइम पर हो जाए, लेकिन वहाँ भी अभी कोर्ट केस का मामला चल रहा है, तो उसका हम अलग से वीडियो बनाकर बता देंगे भी कोर्ट केस में क्या क्या पॉसिबिलिटी दिख रही है, क्या क्या होने वाला है, ठीक है। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कहाँ क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता है। लेकिन अभी जो सिचुएशन दिख रहा है यही दिख रहा है फ्रेंड्स। बस मैं आप लोग से यही कहूँगा, आप लोग प्रिपरेशन करते रहो, प्रिपरेशन मत छोड़ो, लेकिन केवल इस रेलवे के दोनों वैकेंसी के भरोसे मत बैठो फ्रेंड्स। अपने अपने स्टेट के जॉब्स को भी ट्राई करो आप लोग, अगर आ रहा है आपके स्टेट्स में वैकेंसी तो ठीक है, या फिर एसएससी के ट्राई करो, या फिर आईपीएस वगैरह, आईबीपीएस में तो वैकेंसीज आती रहती हैं, तो आईबीपीएस को आप ट्राई करते रह सकते हैं, ठीक है। वहाँ अच्छे चांसेस होते हैं, फेयर चांसेस होते हैं, क्योंकि कम समय में वहाँ सिलेक्शन भी हो जाता है। लेकिन केवल रेलवे के भरोसे आप बैठोगे तो कभी भी आपको कुछ होने वाला नहीं है। आप प्राइवेट जॉब भी बहुत लोग इसलिए छोड़ दिए थे, जबकि मैं कभी छोड़ने नहीं बोला था, मैं बोला था एग्जाम्स नहीं होने वाले हैं, लेकिन कुछ यूट्यूबर्स फालतू दावे करके आपसे आपके जॉब तक छुड़वा दिए। तो आप लोग ऐसा न करो फ्रेंड्स, आप लोग अपने प्राइवेट जॉब भी करते रहो, क्योंकि पहले पैसा जरूरी है, तब उसके बाद कुछ जरूरी है, ठीक है। प्राइवेट जॉब करते रहोगे तो घर का खर्चा आप अपना आसानी से चलाते रहोगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो उम्मीद करते हैं ये बात क्लियर हो गई होगी। तो अभी के लिए बस इतना ही। Thank you. जय हिंद, जय भारत।